Hello everyone, welcome back to Parcham. I am Richa Sharma और आप देख रहे हैं डेली सीए सेशन। आज हमको 24 May के current affairs कवर करने हैं, तो चलिए without further delay let's get started. आज तिथि में बड़ा बदलाव आया है because Hindu calendar के हिसाब से महीना चेंज हो चुका है। सबसे पहला महीना हिंदू कैलेंडर में क्या होता है? चैत्र होता है। फिर वैसाख या बैसाख जिसे हम बोलते हैं, वैशाख कहा जाता है। थर्ड is ज्येष्ठ, तो ज्येष्ठ महीना लग चुका है हिंदू कैलेंडर के हिसाब से। कृष्ण पक्ष हो चुका है चालू। जो भी महीना होता है, अगर हम पूर्णमांत कैलेंडर देखेंगे, हिंदू कैलेंडर में भी पूर्णमांत होता है अधिकतर, तो कृष्ण पक्ष से चालू होता है, यानी चांद धीरे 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 छोटा होगा। याद करिए कल क्या थी, कल बुद्ध पूर्णिमा थी, तो अब धीरे धीरे चांद छोटा होगा, उसे कृष्ण पक्ष कहते हैं, वो फोर्टनाइट होता है। और इसमें आज प्रथमा है, यानी कि प्रतिपदा है, यहाँ नहीं, ये this is Prathama. So full moon से थोड़ा सा छोटा चांद आज दिखेगा। तो अब से कौन सा महीना लग चुका है? ज्येष्ठ महीना लग चुका है। हिंदू कैलेंडर के हिसाब से थर्ड मंथ ये होता है। यहाँ तक बात क्लियर हुई? चलिए आज जो भी कुछ पढ़ेंगे उससे पहले कल का मैटर पूरा सॉर्ट आउट कर लेते हैं। कल आपसे जो भी कुछ क्वेश्चन किए गए थे उनका आंसर डिस्कस करेंगे। कल का क्वेश्चन ऑफ the day क्या था? Consider the following statement regarding Buddha Purnima या वैसाख, और आपसे कहा गया था इन दोनों स्टेटमेंट में से कौन सी करेक्ट है वो बतानी है। तो पहली स्टेटमेंट थी कि एवरी ईयर फुल मून जो होता है वैसाख महीने का, उसमें बुद्ध पूर्णिमा मनाई जाती है, बिल्कुल सही है। दूसरा, ये बुद्धा जी ने जो पहला सरमन अपना दिया था, पहला जो भाषण दिया था या लोगों को एड्रेस किया था, उसकी एनिवर्सरी के रूप में मनाई जाती है बुद्ध पूर्णिमा। क्या ये राइट है? नहीं। बुद्धा का बर्थ, उनका निर्वाण यानी एनलाइटनमेंट और उनका परिनिर्वाण या महापरिनिर्वाण यानी जब उन्होंने धरती छोड़ दी, इसको कमेमोरेट करते हुए बुद्ध पूर्णिमा मनाई जाती है। सो आंसर हो जाएगा ओनली वन। पहला जो सरमन बुद्धा ने दिया था, ये हम कब सेलिब्रेट करते हैं? ये हम गुरु पूर्णिमा पे करते हैं। और गुरु पूर्णिमा कब आती है? ये मैंने आपसे सेशन के बीच में पूछा था। गुरु पूर्णिमा पड़ती है आषाढ़ महीने में। सो चैत्र, ज्येष्ठ, उसके बाद सॉरी चैत्र, वैशाख, ज्येष्ठ और आषाढ़, चौथा महीना जो अब आएगा, आषाढ़ की जो पूर्णिमा होगी उसको पड़ेगी गुरु पूर्णिमा। समझ गए यहाँ तक की कहानी? चलिए फिर मैंने पूछा था रेड क्रॉस के बारे में कि रेड क्रॉस ऑर्गेनाइजेशन या रेड क्रॉस सोसाइटी जो है उसको टोटल कितने नोबेल प्राइज आज तक मिले हैं। So as a body, individual की मैं बात नहीं कर रही हूँ, हेनरी ड्यूरांट की बात नहीं कर रही हूँ मैं। So as a body total 3 Nobel prize Red Cross ने जीते हैं। कौन कौन से साल में जीते हैं? 1917, 44 एंड 63 में। एक क्वेश्चन, पहली बार ऐसा हुआ है कि मैंने कोई क्वेश्चन पूछा है एंड 97-98% बच्चों ने गलत आंसर दिया है, और वो इस क्वेश्चन का था, CMD of Bank of Maharashtra. So Bank of Maharashtra के चेयरमैन और मैनेजिंग डायरेक्टर कौन है? AS Rajiv नहीं है। AS Rajiv जी तो विजिलेंस कमिश्नर बन के अपॉइंट कर दिए गए हैं। कौन है? निधु सक्सेना। पढ़ा था ये हमने, निधु सक्सेना जी हैं CMD bank of Maharashtra के। मेजॉरिटी बच्चों ने आंसर गलत किया है, तो करेक्ट कर लीजिएगा। और असम के गवर्नर कौन है? गुलाबचंद कटारिया हैं अभी तक। ठीक है जी, तो ये सारे कल के क्वेश्चन का डिस्कशन हो गया।
आज के सेशन में सबसे पहले इंपॉर्टेंट डे लेंगे। अच्छा, कल रिवीजन में म्यूजियम डे जो था, इंटरनेशनल म्यूजियम डे, वो शायद मैंने 19th में लिख दिया था, यहाँ पे ना 18th होगा। हम 18 साल के हैं तब म्यूजियम देखने जा रहे हैं। चलो, सो आज का इंपॉर्टेंट डे क्या है? Commonwealth day. Commonwealth, जो जो भी ब्रिटिश क्राउन के अंडर में देश रहे हैं, यानी ब्रिटिशर्स ने जिन जिन देशों पर राज किया है वो कॉमनवेल्थ देश माने जाते हैं। और Commonwealth Day इंडिया में, कहाँ पे? इंडिया में कब ऑब्जर्व किया जाता है? ये ऑब्जर्व किया जाता है 24 मई को। सो 24 मई यानी कि आज हम ऑब्जर्व करते हैं Commonwealth Day इन इंडिया, यानी कि जब ब्रिटिश क्वीन जो थी उनका बर्थ हुआ था, है ना, और पहले इसको एम्पायर डे भी कहा जाता था, तो उसी को हम Commonwealth Day की तरह ऑब्जर्व करते हैं। Commonwealth Day जिसे फॉर्मली एम्पायर डे कहा जाता था, वैसे तो अगर आप देखोगे तो सेकेंड मंडे ऑफ मार्च में मनाया जाता है वर्ल्ड में कई जगह, लेकिन कुछ देश ऐसे हैं जो अभी भी 24 मई को मनाते हैं क्योंकि इस दिन क्वीन विक्टोरिया का बर्थ हुआ था, राइट। और 1977 में सबसे पहले Commonwealth Day मनाया गया था। हम भी उन कुछ देशों में से एक हैं जो 24 मई को ये दिन ऑब्जर्व करते हैं। थीम क्या है जी Commonwealth Day की? One resilient common future, transforming our Commonwealth. So Commonwealth country समझ में आ गए, जैसे कॉमनवेल्थ गेम्स होते हैं उन देशों के होते हैं जिन पे ब्रिटिशर्स ने राज किया है, जिनकी ब्रिटिशर्स की कॉमनवेल्थ रहे हैं ये देश। ओके, सो इंडिया में कब ऑब्जर्व किया जाता है? 24 मई को। क्लियर? Saga Dawa, Saga Dawa कल भी हमने मेंशन किया था कि जो बुद्ध पूर्णिमा उत्सव है वो जब सिक्किम और लद्दाख में सेलिब्रेट किया जाता है तो कौन से नाम से किया जाता है? Saga Dawa के नाम से किया जाता है, क्योंकि यहाँ पे तिब्बतन बुद्धिज्म फॉलो होता है। ठीक है, तो तिब्बतन बुद्धिज्म फॉलो करने वाले दो स्टेट्स हैं जहाँ पे Saga Dawa ऑब्जर्व किया जाता है। तो सिक्किम के अंदर इसकी शुरुआत हो गई। So Sikkim celebrate Saga Dawa festival, यहाँ तक समझ में आया। और कौन सी जगह पे होता है इंडिया में? लद्दाख में मनाया जाता है मुख्य रूप से। ठीक है, अब Saga Dawa कभी पूछा जाए कि कब पड़ता है तो बुद्ध पूर्णिमा पे पड़ता है, अच्छी बात है। लेकिन अगर हम बोलें, just give me a moment, अगर हम बोलें कि बुद्धिस्ट कैलेंडर के हिसाब से, नॉर्दर्न बुद्धिस्ट कैलेंडर जो है उसके हिसाब से, राइट, तो उनके हिसाब से कब पड़ता है? उनका जो फोर्थ मंथ होता है, बुद्धिस्ट कैलेंडर जो होता है ना, नॉर्दर्न यानी तिब्बतन साइड का जो बुद्धिस्ट कैलेंडर होता है वो महीनों के नंबर के हिसाब से चलता है, पहला महीना, दूसरा महीना, तीसरा महीना, चौथा महीना। सो जो फोर्थ मंथ होता है उसके 15 डे यानी फुल मून पे Saga Dawa Festival मनाया जाता है। ठीक है, सो तिब्बतन बुद्धिस्ट कैलेंडर या नॉर्दर्न बुद्धिस्ट कैलेंडर का चौथा महीना और उसका 15 डे यानी फुल मून तब आता है Saga Dawa कैलेंडर उत्सव। और वही बर्थ एनलाइटनमेंट और महापरिनिर्वाण गौतम बुद्धा का, जिसे हम बुद्ध साख्य मुनि भी कहते हैं, वो ऑब्जर्व किया जाता है।
इस त्यौहार को या इस दिन को ट्रिपल ब्लेसेड फेस्टिवल या ट्रिपल ब्लेसेड ओकेजन भी कहा जाता है। और जो बुद्धिस्ट कैलेंडर होता है ना, तिब्बतन बुद्धिस्ट कैलेंडर, वो लूनी सोलर है, यानी चांद और सूरज दोनों के हिसाब से चलता है। लूनी यानी लूनर से निकला हुआ चांद और सोलर यानी सन से निकला हुआ, तो इनमें दोनों ही चीज़ें देखी जाती हैं, चांद के मूवमेंट और सन की पोजीशन के हिसाब से कैलेंडर सेट किया जाता है। 12 महीने होते हैं तिब्बतन बुद्धिस्ट कैलेंडर में भी, लेकिन इसमें नाम की बजाय नंबर पे एम्फेसिस किया जाता है। यहाँ तक क्लियर हुआ? तो Saga Dawa सिक्किम में शुरू हुआ। अब देखो सिक्किम में क्योंकि हमने Saga Dawa की बात की है, और कौन से बुद्धिस्ट फेस्टिवल बहुत पॉपुलरली ऑब्जर्व किए जाते हैं स्टैटिक के एंगल से, अब हम ये देख लेते हैं। चलो, so Tibetan new year, Tibetan new year को क्या बोलते हैं? लोसर या सोनम लोसार भी कहा जाता है, है ना, सोनम लोसार। तो लोसर कब मनाया जाता है? पहला महीना, जो कि यूजली फरवरी मार्च में पड़ता है, तो पहले महीने की पहले डे को। अब देखो यहाँ पे ऐसे ही लिखा जाता है, first month, second month, third month. Okay, so first month की फर्स्ट डेट को क्या पड़ता है? लोसर पड़ता है, जो कि तिब्बतन न्यू ईयर है। Saga Dawa हमने देख ही लिया, फोर्थ मंथ की 15th day को पड़ेगा ये। ओके, then Drukpa Shechi, Drukpa Shechi ये लॉर्ड बुद्धा ने जो सबसे पहला अपना सरमन दिया था, जिसे हम हिंदू कैलेंडर के हिसाब से गुरु पूर्णिमा कहते हैं, है ना, तो वो 6th month में तिब्बतन बुद्धिज्म कैलेंडर के हिसाब से छठे महीने में द्रुकपा शेची मनाया जाता है, जब पहला सरमन बुद्धा ने दिया था सारनाथ उत्तर प्रदेश के अंदर। और फिर पांग लासोल, हो सकता है इसका प्रोनाउंसिएशन डिफरेंट हो, सिक्किम से अगर कोई बच्चे देख रहे हो और अगर आपको लग रहा है my pronunciation is not going appropriate, so you can always send your feedback. So Pang Lhabsol ये 7th month, 6th month में सरमन वाला सेलिब्रेट हो गया, 7th month में मनाया जाता है 15 डे को, यानी मिड में, और ये माउंट कंचनजंगा को डेडिकेटेड होता है। माउंट कंचनजंगा जो कि सिक्किम और नेपाल में शेयर होती है, तो उसको डेडिकेटेड कौन सा फेस्टिवल है? पांग लासोल है। और ये 7th Tibetan Buddhism calendar का जो मंथ है उसमें 15 डे को ऑब्जर्व किया जाता है। सो कंचनजंगा को dedicated day, then first sermon को dedicated day, Saga Dawa, birth enlightenment और परिनिर्वाण को डेडिकेटेड डे, और लोसर तिब्बतन न्यू ईयर। चारों क्लियर हो गए? चलिए आगे बढ़ेंगे। अब आप सोच रहे होगे मैम इतने सारे नोट्स कैसे लें, लिखें क्या रोज़ करंट अफेयर? नहीं, मैं एडवाइस नहीं करूंगी कि आप इतना सारा करंट अफेयर बैठ के जॉट डाउन करो। तो हम कैसे हेल्प करें आपकी, हम आपको डेली CA के PDF देते हैं फ्री ऑफ कॉस्ट, इंग्लिश और हिंदी दोनों में। कहाँ से एक्सेस कर सकते हो? सो वेल, जो आपको ये टाइटल दिख रहा है वीडियो का, उस पर क्लिक करो, मोर बटन दिखेगा, मोर पे क्लिक करो, सारे इंपॉर्टेंट लिंक्स हैं वहाँ पे। आपको टेलीग्राम का लिंक भी मिलेगा, parcham ऐप का लिंक भी मिलेगा, यहाँ से जाके आप फ्री PDF ले सकते हो। इसके अलावा जो भी पेड PDF हैं जो 10 रुपी ऑनवर्ड स्टार्ट हो जाते हैं, अगर वो एक्सेस करने हैं तो वेबसाइट है parchamclasses.in, यहाँ जा सकते हो। Monthly magazine, MCQ booklet, बहुत सारी चीज़ें मिल जाएंगी। सब ई बुक्स हैं, हार्ड कॉपी नहीं है। अगर आपको कोई भी सब्सक्रिप्शन चाहिए, बार बार नहीं लेना, एनुअल सब्सक्रिप्शन लेना चाहते हो PDFs का, कोर्सेज का एटसेट्रा, तो parcham ऐप चेकआउट करेंगे आप, ठीक है। iOS पे भी एक्सेस कर सकते हो, वेब एक्सेस भी कर सकते हो। सारे स्टेप्स वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे आपको। ज़्यादा जानकारी चाहिए, ये हेल्पलाइन नंबर है। कुछ बाय किया है, मिल नहीं रहा, प्रॉब्लम आ रही है एक्सेस करने में, parchamclasses06@gmail.com। दिन और टाइम का ध्यान रखेंगे और थोड़ा सा पेशेंस रखेंगे। हज़ारों की संख्या में कांटेक्ट करते हैं बच्चे तो थोड़ा टाइम लगता है। मैक्सिमम 24 आवर्स का टाइम आप लेके चलिएगा। टीम यूजुअली 2 से 3 घंटे में कर देती है रिस्पॉन्ड, पर मैक्सिमम फिर भी 24 आवर्स लेके चलेंगे। चलिए जी, सो इंपॉर्टेंट डेज और फेस्टिवल वगैरह हो गए। अब हम चलते हैं नेशनल इंटरनेशनल सिग्निफिकेंस की न्यूज़। इंटरनेशनल सोलर अलायंस, किसकी हम बात कर रहे हैं? इंटरनेशनल सोलर अलायंस, वही ISA जो इंडिया और फ्रांस के इनिशिएटिव की वजह से बनी है ये अलायंस। और जो भी सोलर ऊर्जा है यानी सोलर एनर्जी है उसको हम यूज़ कर सकें। सनशाइन कंट्रीज से शुरुआत की गई थी जहाँ पे बहुत ज़्यादा रोशनी आती है सूरज की, ट्रॉपिक्स वाले एरियाज, तो वो वाले देश पहले ISA के मेंबर बन सकते थे। अब ISA में जितने भी यूनाइटेड नेशन के मेंबर कंट्रीज हैं ना, अराउंड 192 193, वो ISA के मेंबर बन सकते हैं। तो ISA क्या है? इंटरनेशनल सोलर अलायंस है, ऐसा अलायंस जिसमें देश एक दूसरे को हेल्प करते हैं, कंट्रीब्यूट करते हैं, कोऑर्डिनेट करते हैं सोलर एनर्जी को बनाने और उसको यूज़ करने के लिए, ठीक है। हेडक्वार्टर कहाँ है? गुरुग्राम, इंडिया के अंदर है। न्यूज़ क्या आ रही है? न्यूज़ आ रही है कि इसमें 99th number का मेंबर जुड़ गया है और वो देश कौन सा है? स्पेन। सो टोटल कितने देश हैं जो ISA के मेंबर बन चुके हैं ऑफिशियली? 99 बन चुके हैं और लेटेस्ट मेंबर कौन सा है? स्पेन है। अब यहाँ ध्यान रखिएगा दो वर्ड्स, एक है सिग्नेटरी और दूसरा है रेटिफाई कर दिया है जिसने, ठीक है। तो टोटल मेंबर वही बनता है जिसने रेटिफिकेशन कर दिया है, यानी एक अग्रीमेंट होता है ISA का, अगर आपको उसकी TNC सही लिखते हैं तो आप साइन कर देते हो कि ठीक है भाई हमें सही लग रही है, अब हम हमारे देश जाएंगे, हमारी गवर्नमेंट में बातें करेंगे, फिर आकर के एक फाइनल डॉक्यूमेंट पे हस्ताक्षर करेंगे। तो पहले वाला स्टेप सिग्नेटरी है। 100 से भी ज़्यादा सिग्नेटरीज हैं, अप्रॉक्सीमेटली 119 सिग्नेटरीज हैं जिन देशों ने फर्स्ट हैंड अप्रूवल दे रखा है कि हाँ हम ISA का मेंबर बनना चाहते हैं। बने नहीं अभी, बने कितने हैं टोटल? 99 मेंबर्स जिन्होंने रेटिफाई कर दिया है और लेटेस्ट मेंबर कौन सा है? स्पेन है, याद रहेगा। चलिए, so Spain becomes 99 member of ISA। ISA एक जॉइंट एफर्ट था इंडिया और फ्रांस का, ठीक है। और ये ऑर्गेनाइजेशन एग्जिस्टेंस में कब आई थी? ये कंसेप्चुअलाइज की गई थी कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टीज 21 21st conference of parties जो हुआ था UNFCCC का, यानी United Nation Framework Convention on Climate Change, कहाँ हुआ था ये? पेरिस के अंदर 2015 में। सो COP 21 meeting के लिए जब गए थे तो वहाँ इंडिया और फ्रांस ने बातचीत की और उन्होंने बोला कि ठीक है हम ISA बनाएंगे, और उसमें अभी तक टोटल 99 मेंबर्स जुड़ चुके हैं। पनामा रिसेंट मोस्ट था, उसके बाद अब स्पेन आ चुका है, और 119 कंट्रीज हैं जिन्होंने फर्स्ट हैंड सिग्नेचर कर रखे हैं, अपनी इंटरेस्ट दिखाया कि हाँ we would like to be a part of it. Now ISA की एक बहुत मेजर गाइडलाइन है, it is guided by its towards 1000 strategy. तो क्या है ISA की टुवर्ड्स 1000 स्ट्रैटेजी, ये समझिएगा, ये सब स्टैटिक एंगल है। सो 1000 स्ट्रैटेजी बोलती है इंटरनेशनल सोलर अलायंस की कि हम 1000 बिलियन US dollar का इन्वेस्टमेंट सोलर एनर्जी के क्षेत्र में चाह रहे हैं बाय 2030। ये पहला। दूसरा क्या है 1000 स्ट्रैटेजी, 1000 मिलियन लोगों तक सोलर एनर्जी सॉल्यूशंस पहुंच जाएं। तीसरा क्या है, 1000 gigawatt of solar energy installations हो जाएं। ठीक है, तो ये तो नंबर ऑफ पीपल थे, ये इंस्टॉलेशंस है। तो ये तीन पॉइंटर्स हैं जो टुवर्ड्स 1000 स्ट्रैटेजी ISA की को डिस्क्राइब करते हैं। समझ में आ गया? ओके। Now पहली जो असेंबली हुई थी यानी मीटिंग, एक बड़ी मीटिंग हुई थी ISA की, वो 2018 के अंदर हुई थी ग्रेटर नोएडा के अंदर, और हेडक्वार्टर इसके हैं गुरुग्राम में National Institute of Solar Energy के नाम से। डायरेक्टर जनरल कौन है ISA के? अजय माथुर। क्लैरिटी मिल गई यहाँ तक? Any issue? चलो अगली खबर के लिए अब हम चलेंगे साउथ अमेरिका। साउथ अमेरिका में Atacama एरिया डेजर्ट सबसे one of the driest regions जो हम बोलते हैं अर्थ पे, उनमें से एक माना जाता है, और वहीं पे दुनिया की सबसे हाईएस्ट एस्ट्रोनॉमिकल ऑब्जर्वेटरी को इनॉग्रेट कर दिया गया। एस्ट्रोनॉमिकल ऑब्जर्वेटरी जो चांद, सितारे, सेलेस्टियल बॉडीज, डार्क एनर्जी, इन सब चीज़ों के बारे में यहाँ से ऑब्जर्व करके स्टडी करेगी। So world's highest astronomical observatory finally opens, खुल चुकी है, है ना। कहाँ पे? चिली में। चिली में 5640 मीटर की ऊंचाई पे दुनिया की सबसे हाईएस्ट ऑल्टीट्यूड वाली ऑब्जर्वेटरी ये है। सो ये किसने इसको इनॉग्रेट किया है? यूनिवर्सिटी ऑफ टोक्यो ने। तो इस ऑब्जर्वेटरी को मैनेज करने की रिस्पॉन्सिबिलिटी किसकी है? यूनिवर्सिटी ऑफ टोक्यो की है। यूनिवर्सिटी ऑफ टोक्यो ने इनॉग्रेट की वर्ल्ड्स की हाईएस्ट ऑब्जर्वेटरी चिली में, राइट। और इसका नाम क्या है? Atacama observatory. Atacama observatory almost 5600 metres above the sea level पे ये चिली के एंटोफागास्ता रीजन के अंदर खोली गई है, और इसको गिनीज वर्ल्ड रिकॉर्ड मिल चुका है to be the highest observatory in the world. बस इतना ही ध्यान रखना है। अब ये तो वर्ल्ड की हाईएस्ट ऑब्जर्वेटरी है, इंडिया की हाईएस्ट ऑब्जर्वेटरी कहाँ है? लद्दाख के हैनले में। लद्दाख के हैनले रीजन के अंदर इंडिया की हाईएस्ट ऑब्जर्वेटरी है। कौन सी है? Indian astronomical observatory. 4500 metre altitude के ऊपर ये बनी हुई है। और इसको मैनेज कौन करता है? इसको मैनेज करता है Indian Institute of Astrophysics, Bengaluru.
ठीक है, तो ये इंडिया के कॉन्टेक्स्ट में ये 2001 के अंदर स्टार्ट हो गई थी और ये अभी स्टार्ट हुई है। ये वर्ल्ड लेवल पे सबसे हाईएस्ट ऑब्जर्वेटरी है, चिली के अंदर Atacama Observatory. क्लियर? चलो अब हम कुछ अपॉइंटमेंट, डिमाइस एटसेट्रा, डिमाइस तो शायद आज नहीं होगा, श्रद्धांजलि वगैरह कुछ देख लेते हैं। चलो, सो Jethabhai Bharwad जी को अनअपोज्ड इलेक्ट कर लिया गया है NAFAD के चेयरमैन के तौर पे। NAFAD के चेयरमैन के तौर पे कौन इलेक्ट हुए हैं? Jethabhai Bharwad. अब यहाँ पे ना देखा जा रहा है कि शायद सरकार के टुवर्ड्स अब NAFAD का रुझान हो जाएगा, because Jethabhai Bharwad जो हैं वो डेप्यूटी स्पीकर गुजरात असेंबली के हैं और उनको बिल्कुल निर्विरोध National Agriculture Cooperative Marketing Federation of India के चेयरमैन के तौर पे बिठा दिया गया है, इलेक्ट कर लिया गया है। एग्रीकल्चर में बहुत भार होता है ना, देखो NAFAD का फुल फॉर्म ध्यान रखना पड़ेगा, नेशनल एग्रीकल्चर कोऑपरेटिव। तो ये कोऑपरेटिव है और बहुत पैसे बनाने वाली कोऑपरेटिव है, ये one of the major cooperatives है, क्योंकि जो भी एग्रीकल्चरल प्रोड्यूस होती है ना उसकी मार्केटिंग, उसको मार्केट तक पहुंचाना, मार्केटिंग वगैरह में जुड़ी हुई कोऑपरेटिव है ये। सो नाफेड, नाफेड भारवाड़, तो आपको कोई फेड ना करे, ना फेड करे तो आपका भार ज़्यादा नहीं होगा ना, भार यानी वेट ज़्यादा नहीं होगा ना, कम होगा ना। तो ना फेड और भार को एसोसिएट कर सकते हो। अगर याद रहे एग्रीकल्चर कोऑपरेटिव है तो एग्रीकल्चर में भार बहुत होता है, कुल मिलाकर के भारवाड़ का एसोसिएशन आप कर सकते हो। अब नाफेड के बारे में देख लीजिए, एपेक्स ऑर्गेनाइजेशन है, शीर्ष की संस्था है मार्केटिंग कोऑपरेटिव की अगर हम बात करें, जो एग्रीकल्चरल प्रोड्यूस होता है उसको मार्केट करने के लिए, और 1958 में बनी थी, नई दिल्ली में हेडक्वार्टर्ड है और 4 रीजनल ऑफिस हैं इसके, दिल्ली, मुंबई, चेन्नई, कोलकाता। अगला जो अपॉइंटमेंट है वो है Justice R. Mahadevan जी का। Justice R. Mahadevan जी को acting chief justice of Madras high court के तौर पे अपॉइंट किया गया है। मद्रास हाई कोर्ट है, उसके जो चीफ जस्टिस हैं वो रिटायर हो रहे हैं और आज से ही यानी 24 मई से ही अब एक्टिंग चीफ जस्टिस के तौर पे कार्यभार कौन संभालेंगे? Are Mahadevan. Are Mahadevan. सो देखिए मद्रास है, मद्रास महादेवन। सो शंकर महादेवन हैं जैसे सिंगर हैं, साउथ के ही हैं ना, तो साउथ से थोड़ा सा एसोसिएशन महादेवन और मद्रास हाई कोर्ट का आप कर सकते हो। इनको द्रौपदी मुर्मू जी ने अपॉइंट किया है एंड जो करंट चीफ जस्टिस थे SV Gangapurwala, वो रिटायर हो चुके हैं। ओके, चलो then president Murmu जी ने एक ट्रिब्यूट दिया एक व्यक्ति को, तो उन व्यक्ति के बारे में जानना ज़रूरी हो जाता है। So President Murmu pays tribute to Pandit Raghunath Murmu on his birth anniversary. और इनकी बर्थ एनिवर्सरी कब पड़ती है? बुद्ध पूर्णिमा को, जो कल थी। So President Draupadi Murmu pays tribute to Santhali writer Pandit Raghunath Murmu on his birth anniversary. Raghunath Murmu ji ने संथाली भाषा को एक स्क्रिप्ट दी थी संथाली भाषा 19th century तक तो सिर्फ ओरली ही कम्युनिकेट की जाती थी, लिखित भाषा में कोई स्क्रिप्ट नहीं थी। फिर ब्रिटिशर्स आए, दूसरे लोग आए, उन्होंने अपनी अपनी स्क्रिप्ट, मतलब संथाली भाषा को अपनी तरीके से लिखना, इंग्लिश में लिख रहा है कोई, किसी में लिख रहा है। लेकिन फिर जो पंडित रघुनाथ मुर्मू जी थे उनको अच्छा नहीं लगा, उन्होंने बोला नहीं नहीं, संथाली भाषा की अपनी स्क्रिप्ट होनी चाहिए। तो उन्होंने कौन सी स्क्रिप्ट दी? ओल चीकी स्क्रिप्ट। याद रखिएगा, ओल चीकी स्क्रिप्ट कौन सी भाषा की है? स्क्रिप्ट यानी ये भाषा अगर आप लिखाई में लोगे तो किस तरह से, कौन सी स्क्रिप्ट में लिखोगे? ओल चीकी स्क्रिप्ट। ओल चीकी स्क्रिप्ट संथाली भाषा की स्क्रिप्ट है जिसको 1925 में पंडित रघुनाथ मुर्मू जी ने बनाया था और उसको पहली बार पब्लिसाइज किया गया 1939 के अंदर। ठीक है, सो इसलिए ये बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं संथाली भाषा के अंदर। फिर जो कविताएं लिखी गई, स्टोरीज लिखी गई, वो सब ओल चिकी स्क्रिप्ट के अंदर लिखी गई हैं। तो इन व्यक्ति का नाम ध्यान रखिएगा, रघुनाथ मुर्मू जी। और इनका जो जन्म है वो बुद्ध पूर्णिमा में 1905 यानी 1905 में मयूरभंज ओडिशा वाले हिस्से में हुआ था। और ये जो कम्युनिटी है, जो संथाली कम्युनिटी जो स्क्रिप्ट यूज़ कर रही है, मज़े की बात देखिए, ऑलमोस्ट बस 80 ईयर्स पुरानी ही स्क्रिप्ट है, उसके पहले इनके पास अपनी कोई स्क्रिप्ट नहीं हुआ करती थी, right. So Santhali is a tribe. So अब अगली खबर जो आ रही है, दो खबरें वो माउंट एवरेस्ट से रिलेटेड आ रही हैं। कल हमने देखा था कामी रीता शेरपा के बारे में कि नेपाल के Everest man of the world कहे जाते हैं, उन्होंने 30th time, 30वीं bar mount Everest फतेह किया। ठीक है, वो तो बन गए वर्ल्ड के इकलौते इंसान जो 30 बार माउंट एवरेस्ट चढ़ चुके हैं। अब फीमेल्स की अगर बात करें, और वो भी इंडियन फीमेल्स की, सो आज हम न्यूज़ में दो ऐसी फीमेल्स के बारे में पढ़ेंगे जो इंडिया से यंगेस्ट फीमेल बनती है नेपाल साइड से माउंट एवरेस्ट चढ़ने वाली। नेपाल साइड इंपॉर्टेंट है इसमें, ठीक है। और एक हम पढ़ेंगे oldest Indian female to summit Mount Everest. तो देखते हैं, 16 साल की Kaamya Karthikeyan ने, मुंबई से बिलोंग करती हैं, Kaamya Karthikeyan, उन्होंने अपने फादर के साथ माउंट एवरेस्ट समिट किया है और इंडिया की यंगेस्ट फीमेल बन जाती हैं नेपाल साइड से माउंट एवरेस्ट चढ़ने वाली। ये नेपाल साइड ध्यान रखिएगा क्योंकि overall youngest Indian girl to summit Mount Everest किसी और का नाम है और वो आप मुझे बताओगे, आज मैंने कोई क्वेश्चन नहीं पूछा। बताइए, यंगेस्ट इंडियन वुमन, गर्ल बोलेंगे, वुमन तो क्या, girl to summit Mount Everest, ठीक है, इंडिया से youngest female to summit Mount Everest कौन है? नेपाल साइड से चढ़ने वाली सबसे यंगेस्ट बन जाती हैं Kaamya Karthikeyan, मुंबई से बिलोंग करती हैं, 16 साल की हैं। उनके फादर कमांडर एस कार्तिकेयन, इन दोनों ने मिलकर के सबमिट किया है। कहाँ से? नेपाल साइड से, ये ध्यान रखिएगा। ओके, अच्छा, 7 समिट्स कहते हैं ना हम दुनिया में, 7 समिट्स यानी 7 कॉन्टिनेंट है, सातों कॉन्टिनेंट की जो हाईएस्ट पीक्स हैं उनको हम 7 समिट्स कहते हैं। तो उनमें से 6 समिट्स ऑलरेडी कामया कर चुकी हैं और 7th summit उनका रहता है एंटार्क्टिका वाला, वो भी वो दिसंबर में करने का प्लान कर रही हैं। अब मैंने 7 समिट्स बोला है और अगर मैं आपको सेवन समिट्स के बारे में बताऊँ नहीं तो आपकी जिज्ञासा अधूरी रह जाएगी कि मैम सेवन समिट्स ही बता देते। तो देखो, सेवन समिट्स यानी कि सातों कॉन्टिनेंट की सबसे ऊंची चोटियां। ओके, और हम डिसेंडिंग ऑर्डर में चलेंगे। सबसे पहले एशिया की हाईएस्ट माउंट एवरेस्ट, वर्ल्ड की भी सबसे हाईएस्ट हो गई। फिर आती है साउथ अमेरिका की अकोंकागुआ, नॉर्थ अमेरिका की दिनाली, इसको पहले क्या बोलते थे? Mount McKinley. Africa की माउंट किलिमंजारो, यूरोप की माउंट एल्ब्रस, एंटार्क्टिका की माउंट विंसन, राइट। अब यहाँ ध्यान दीजिएगा, ऑस्ट्रेलिया और ओशिनिया अगर आप साथ में ले लो, कुछ लोग ऑस्ट्रेलिया को कॉन्टिनेंट मानते हैं, कुछ ज्योग्राफी को ओशिनिया को कॉन्टिनेंट मानते हैं, तो ऑस्ट्रेलिया ओशिनिया साथ में ला लो तो पंकक जाया ये हाईएस्ट पीक है। So these are the seven summits, और इनमें से सिर्फ एंटार्क्टिका छोड़ा है काम्या जी ने, बाकी सब चढ़ लिए हैं। तो अगर ये समिट कर लेंगी तो वो यंगेस्ट फीमेल बन जाएंगी to cover seven summits in the world. ठीक है, चलो, लाइक I told you, अब हम पढ़ेंगे eldest female to summit Mount Everest from India. तो इनका नाम है Jyoti Ratre. Jyoti Ratre oldest Indian women है टू कॉन्कर माउंट एवरेस्ट। कितने ईयर्स की? कितने ईयर्स की? 55 ईयर्स की। इमेजिन करो, 55 साल में माउंट एवरेस्ट चढ़ गई हैं। ये एंटरप्रेन्योर हैं, फिटनेस एंथुजियास्ट हैं, मध्य प्रदेश से बिलोंग करती हैं। तो जहां इन उम्र के लोग रात्रि में सो रहे होते हैं, ये रात्रि में भी माउंट एवरेस्ट चढ़ रही हैं। तो ऐसे करके ज्योति रात्रे याद रखेंगे आप। ओके, नेक्स्ट न्यूज़ पे मूव ऑन करेंगे। इंडियन ओरिजिन के प्रोफेसर हैं, उनका नाम है श्रीनिवास आर कुलकर्णी। श्रीनिवास आर कुलकर्णी, और इनको एक प्रेस्टिजियस अवार्ड मिला है the Shaw prize astronomy के लिए। Shaw prize, SHAW। So the Shaw prize 2024 astronomy की फील्ड के लिए यूएस के प्रोफेसर हैं पर इंडियन ओरिजिन के हैं, श्रीनिवास आर कुलकर्णी, इनको दिया गया है। इनकी काफ़ी सारी ग्राउंड ब्रेकिंग रिसर्च थी millisecond pulsars, gamma ray burst, supernova etcetera etcetera से रिलेटेड। आपको मेन ये नाम याद रखना है, श्रीनिवास आर कुलकर्णी। कौन सा अवार्ड है? अवार्ड का नाम है शॉ प्राइज और इंडियन ओरिजिन के। अब शॉ प्राइज कौन देता है, क्यों देता है और कितना पुरस्कार राशि मिलती है? सो शॉ प्राइज में हर साल तीन कैटेगरी में अवार्ड दिए जाते हैं। एक जो इनको मिला एस्ट्रोनॉमी के अंदर, फिर लाइफ साइंसेज एंड मेडिसिन में और मैथमेटिकल साइंसेज के अंदर, राइट। और इसमें 1.2 मिलियन US dollar दिए जाते हैं। इस बार जो अवार्ड है उसकी सेरेमनी नवंबर 12 को हांगकांग के अंदर रखी गई है। मोटे मोटे तौर पे ये बात देख लेनी है हमको। चलिए, then AI summit, artificial intelligence का सेकेंड एडिशन का समिट हुआ। कहाँ हुआ? सियोल के अंदर हुआ, साउथ कोरिया में। और उस समिट के अंदर क्या मुख्य बातें रही वो हमको देखनी है। So where did the second edition of AI summit take place? Did के साथ टुक नहीं आएगा, टेक प्लेस। सो आंसर होगा Seoul, South Korea. So Republic of Korea, South Korea को रिपब्लिक ऑफ कोरिया भी कहा जाता है। रिपब्लिक ऑफ कोरिया और यूनाइटेड किंगडम ने को होस्ट किया है, यूके और साउथ कोरिया ने मिलकर को होस्ट किया है सेकेंड एडिशन AI summit का, कहाँ पे? सियोल में 21 और 22 मई को। सो यहाँ पे गवर्नमेंट, इंडस्ट्री लोग आए हैं साथ में मिलकर के और उन्होंने बातचीत की है कि कैसे AI को सेफ, इनोवेटिव रखा जा सकता है और कैसे सभी को साथ में लाया जा सकता है, कैसे हम कॉपीराइट वाला क्लॉज इसमें डालें ताकि अगर AI से कोई कंटेंट ले रहा है तो पता लग जाए अच्छा AI का है, जॉब सिक्योरिटी कैसे इंश्योर करें, इनइक्वालिटी नहीं है अलग अलग देशों में, तो ये सारी चीज़ों के ऊपर चर्चा हुई। ये सेकेंड एडिशन है, तो पहला ग्लोबल AI summit कहाँ हुआ? First global AI summit last year हुआ था ब्रिटेन के अंदर, ठीक है, और अगला जो होगा वो फ्रांस के अंदर होगा, ठीक है। सो ब्रिटेन में हुआ इस बार सियोल में, और अगले साल फ्रांस के अंदर ये AI summit हो रहे हैं, global AI summit. All right, next news आ रही है एंटार्क्टिका से रिलेटेड। एक एंटार्क्टिक ट्रीटी कंसल्टेटिव मीटिंग हुई उस इंडिया के अंदर, इंडिया ने होस्ट किया और अभी वो चल रही है, 30 तक चलेगी। So India is hosting 46th edition of ATCM यानी Antarctic Treaty Consultative Meeting and 26th edition of meeting of CEP, Committee for Environmental Protection. तो अब आपको ये समझना पड़ेगा what is this meeting all about, कौन करवा रहा है, क्यों हो रही है, इसका नतीजा क्या निकलने की उम्मीद रखी जानी चाहिए। 46th edition Antarctic Treaty Consultative Meeting का कहाँ हो रहा है? सबसे पहले कोची, कोची केरला के अंदर। तो कोची में तो ये मीटिंग हो रही है, ठीक है, इंडिया होस्ट कर रहा है। 46th edition ATCM का है और 26th edition CEP का है। मई 20 से 30 तक ये होगा, राइट। कौन ऑर्गेनाइज कर रहा है? NCPOR Goa. What is now NCPOR? National Centre for Polar and Ocean Research, जो कि मिनिस्ट्री ऑफ अर्थ साइंसेस के अंडर में आता है। और साथ में एंटार्क्टिक ट्रीटी का जो सेक्रेटेरिएट है, जिसको हम हेड ऑफिस भी कहते हैं, और वो कहाँ पर है? ब्यूनोस एरीज, अर्जेंटीना के अंदर। सो हेड ऑफिस इस ट्रीटी का और इंडिया से NCPOR Goa, ये मिलकर के इस मीटिंग को कंडक्ट कर रहे हैं, होस्ट कर रहे हैं। हर साल ये ATCM की मीटिंग होती है और जितनी भी पार्टीज़ हैं जिन्होंने 1959 के एंटार्क्टिक ट्रीटी को साइन किया या उसका हिस्सा बने, वो इस मीटिंग के लिए इनवाइटेड होते हैं, ठीक है। उनमें से ज़रूरी नहीं सारे पार्टिसिपेट करें, पर इनवाइटेड होते हैं, ठीक है। अब इंडिया ने लास्ट ये मीटिंग 2007 में होस्ट, 2007 में होस्ट की थी। अब उसके बाद 2024 में हम होस्ट कर रहे हैं। सो 2007 में इंडिया ने लास्ट 30th ATCM host की थी, कहाँ? न्यू दिल्ली में। इस बार कहाँ होस्ट कर रहे हैं? कोची के अंदर होस्ट कर रहे हैं। और इम्पॉर्टेंट पॉइंट जो है, अभी तक की सारी मीटिंग्स में पहली बार ऐसा हो रहा है कि एक डेडिकेटेड वर्किंग ग्रुप बनाया जा रहा है ताकि एंटार्क्टिका में जो टूरिज्म चल रहा है उसको रेगुलेट किया जा सके। एंटार्क्टिका में भी टूरिज्म अब बढ़ गया है, हाँ, टूरिस्ट वहाँ तक पहुँच रहे हैं। सो कैसे उस फ्रेजाइल इकोसिस्टम को बचाया जा सके उसके लिए एक स्पेशल वर्किंग ग्रुप बनाया गया है टूरिज्म को रेगुलेट करने के लिए। ठीक है, अब मैंने आपसे कहा कि 1959 के अंदर एंटार्क्टिक ट्रीटी हुई, तो जो जो देश उसका हिस्सा हैं वो इन मीटिंग्स में आ सकते हैं। तो ये ट्रीटी समझते हैं। देखिए, एंटार्क्टिका जो है वो किसी भी एक किसी भी एक गवर्नमेंट के अंडर में नहीं माना जाता, वो नो मैंस लैंड है, यानी कोई भी देश उसके ऊपर अपना मिलिट्री या अपना पॉलिटिकल, अपना गवर्नेंस का अधिकार नहीं जताएगा। सब वहाँ पे रिसर्च कर सकते हैं, पीसफुली जाकर के स्टडी कर सकते हैं और जो भी फाइंडिंग्स मिली हैं सबके साथ शेयर कीजिए, लेकिन you will not have your military तैनात there, you will not use the resources as such for your country's benefit. ये कुछ इस ट्रीटी के अंदर बातें की गई थी। सो ये ट्रीटी 1 दिसंबर 1959 को साइन की गई और एंटार्क्टिका डे 1 दिसंबर को मनाया जाता है। ठीक है, और इसको एनफोर्स किया गया 1961 जून 23 को। ये एक इंटरनेशनल अग्रीमेंट है कि एंटार्क्टिका में किस किस तरह की एक्टिविटीज़ होंगी, परमिसिबल होंगी। तो पहले तो as a rule no man's land declare किया गया एंटार्क्टिका को, किसी भी देश की अपनी प्रॉपर्टी नहीं है ये। ठीक है, साइंटिफिक पर्पस के लिए यूज़ करो, पीसफुल पर्पस के लिए यूज़ करो, मिलिट्री एक्टिविटी प्रोहिबिटेड होगी, न्यूक्लियर एक्सप्लोजन्स नहीं कर सकते हो, इस तरह का कोई काम वहाँ नहीं होगा। ओके, जब ये ट्रीटी इनिशियली आई थी तो 12 कंट्रीज ने इस पर साइन किया था। आज की हम बात करें तो टोटल 56 कंट्रीज इसका हिस्सा बन चुकी हैं, इंडिया इंक्लूडेड। इंडिया ने 1983 के अंदर इसको एज अ सिग्नेटरी साइन किया था। तो अब जो भी इसकी मीटिंग्स होती है इंडिया भी उसका हिस्सा बनता है। Got it. अब अगर हम बात करें कि एंटार्क्टिका में हमारे रिसर्च सेंटर्स या हमारा कुछ लेना देना है क्या? बिल्कुल है। हमने टोटल अभी तक 3 स्टेशंस, रिसर्च स्टेशंस एंटार्क्टिका में सेटअप किए थे, जिनमें से 2 अभी भी फंक्शनल हैं, एक को हमने डीकमीशन कर लिया। तो इंडिया का पहला एंटार्क्टिक रिसर्च स्टेशन दक्षिण गंगोत्री था। कौन सा था? दक्षिण गंगोत्री। हमने पहले भी देखा है, जब अनाउंस हुआ था कि हम करेंगे होस्ट इस मीटिंग को, तब भी हमने इन्फॉर्मेशन देखी थी। वापस देखते हैं। दक्षिण गंगोत्री 1983 के अंदर इस्टेब्लिश हुआ था, लेकिन बहुत जल्दी उसको डीकमीशन कर लिया गया। अभी मैत्री चल रहा है और भारती चल रहा है, ठीक है। और बहुत ही जल्दी हम चाह रहे हैं कि मैत्री 2 भी लेकर के आ जाएं, 2029 तक इसको ऑपरेशनल कर दें। तो इस बार जो मीटिंग हो रही है इसमें ये प्रपोजल भी रखा जाएगा, इन्फॉर्मेशन रखी जाएगी कि हम चाह रहे हैं मैत्री 2 एक और रिसर्च स्टेशन हमारा एंटार्क्टिका में हो। क्लियर है मुद्दा? चलिए अगली न्यूज़ पे चलेंगे। Exploring Vedas, Puran, Mahabharat to be future ready, army chief Manoj Pande ji ने कहा है। तो अब ये क्या न्यूज़ है भाई, देखिएगा।
Project Udbhav है जो देश में चल रहा है, Project Udbhav. अब Project Udbhav की वजह से ही मैंने ये न्यूज़ आपके लिए ली है कि बाई चांस कभी पूछ लिया जाए Project Udbhav क्या है तो आपको पता होना चाहिए। उस Project Udbhav के तहत एक सेमिनार कम एग्जीबिशन ऑर्गेनाइज की गई नई दिल्ली के अंदर, ठीक है। तो वो सेमिनार एग्जीबिशन का टाइटल क्या है और Project Udbhav क्या है ये हमको समझना है। तो देखो, Project Udbhav एंशिएंट पैटर्न्स जो हैं हमारे मिलिट्री कल्चर के, हमारे यहाँ बहुत बड़े बड़े पॉपुलर और हम क्या बोलेंगे शौर्य वाले राजा रहे हैं, उन्होंने अपने मिलिट्री टैक्टिक्स दिखाए हैं, तो उनसे सीखते हुए हम आज के हमारे डिफेंस सिस्टम को और स्ट्रॉन्ग करें, ये Project Udbhav का सार है। हमारे बहुत सारे पुराने टेक्स्ट हैं, थाउजेंड्स ऑफ ईयर्स पुराने, जिनमें महाभारत की बातें की गई हैं, चाणक्य ने अपनी बातें कही हैं, तो उन सारी नीतियों को, राजाओं के अलग अलग टैक्टिक्स को आज हम मिलिट्री के अंदर इनकॉर्पोरेट करें, ये है Project Udbhav. आगे बात समझ में। So as a part of Project Udbhav एक सेमिनार कम एग्जीबिशन रखा गया, historical patterns of Indian strategic cultures. हम पहले किस तरह से स्ट्रैटेजाइज करते थे, दुश्मन को कैसे हराना है, क्या नहीं हराना, उसके हिस्टोरिकल पैटर्न्स आज हम इनकॉर्पोरेट करें। इससे रिलेटेड एक सेमिनार कम एग्जीबिशन रखी गई नेशनल म्यूजियम नई दिल्ली में। और Project Udbhav क्या है, क्योंकि इसके तहत रखी गई है, तो 21 अक्टूबर 2023 को डिफेंस मिनिस्टर राजनाथ सिंह जी जो है उन्होंने Project Udbhav लॉन्च किया था, जिसके तहत इंडियन आर्मी और United Services Institution of India ने कोलैबोरेट किया। और ये कौन है United Service Institution of India? ये डिफेंस सर्विसेज का थिंक टैंक है, राइट। तो क्या नया किया जा सकता है, क्या बेटर किया जा सकता है, सोचने का काम करता है। और इन्होंने उद्भव यानी किसी चीज़ का जेनेसिस, किसी चीज़ की शुरुआत, ये नाम रखना डिसाइड किया। इसके तहत हमारे जो एंशिएंट टेक्स्ट हैं, वेद हैं, पुराण हैं, उपनिषद हैं, अर्थशास्त्र जैसे टेक्स्ट हैं, इनसे लेसन्स निकाल के, या फिर जो हमारे राजा रहे हैं मौर्य, गुप्त, मराठास, इनके लेसन्स लेकर के और हम आज हमारी मिलिट्री को और स्ट्रॉन्ग कर सकें, ये Project Udbhav है। Got it? चलिए आगे बढ़ेंगे अगली न्यूज़ पे। अगली न्यूज़ एक इंडेक्स से रिलेटेड आ रही है। Delhi ranks 350 in Oxford Economics Global Cities Index report 2024। मैं यहीं पे बता दूं, आज का सेशन थोड़ा लेट आएगा, right, because a lot is happening right now. बहुत सारे प्रोजेक्ट्स पे काम चल रहा है, तो उसकी वजह से कई बार क्या होता है, प्रायोरिटी आपको ना चाहते हुए भी किसी और काम पे देनी पड़ती है, इस वजह से आज का सेशन थोड़ा डिले होगा। Kindly adjust with that. So Delhi को रैंक किया गया है 350 आउट ऑफ टॉप 1000, किसमें? Oxford Economics Global Cities Index report के अंदर। So Oxford Economics Global Cities Index report सामने आई, जिसमें टोटल 163 अलग अलग देशों से टॉप 1000 लार्जेस्ट सिटीज की एक लिस्ट बनाई गई। ओके, किस बेसिस पे हम देख रहे हैं टॉप, किस बेसिस पे हम टॉप कह रहे हैं? 5 पैरामीटर्स पे, economics, human capital, quality of life कैसी है, एनवायरनमेंट कैसा है और गवर्नेंस कैसी चल रही है। तो इसके बेसिस पे टॉप 1000 सिटीज़ की लिस्ट आई और उसमें 350 रैंक पे भारत से एक सिटी है और वो है दिल्ली। ठीक है, so Delhi ranks 350 in Oxford Global Cities Index report. और टॉप पे कौन सी सिटी रही? न्यूयॉर्क। न्यूयॉर्क रही टॉप पे, followed by London, San Jose, ये सैन होजे भी बोलते हैं इसको कई बार, San Jose, Tokyo, Paris. India से टॉप सिटी दिल्ली रही है। ओके ना, ऐसा नहीं है कि सिर्फ एक ही शहर इंडिया से या सिटी इस लिस्ट पे आई हो, बेंगलुरु भी आया है, मुंबई भी आया है, चेन्नई है, फिर कोची है, लेकिन कोई भी इंडियन सिटी टॉप 300 में जगह नहीं बना पाई, ये एक्सेप्ट दिल्ली नहीं होगा। ठीक है, टॉप 300 में जगह कोई भी सिटी नहीं बना पाई। बेस्ट रैंक किसका आया? दिल्ली का, 350। Got it? चलिए, ओके, सो पैलेस्टीन का मुद्दा फिर से गर्मा गया है। क्यों? इसराइल फिर से भड़का है। क्यों? क्योंकि 3 देश हैं जिन्होंने कहा है कि पैलेस्टीन को एक सेपरेट या फ्री स्टेट का दर्जा दिया जाना चाहिए, एक अलग से एक स्टेट का दर्जा। यही एकमात्र तरीका है जिससे इसराइल और पैलेस्टीन का ये जो सालों से चला आ रहा विवाद है इसको एक कंक्लूजन मिल सके। आप दोनों देश अपनी बाउंड्रीज डिसाइड करके अपने अपने देश को अपने हिसाब से गवर्न कीजिए। So Palestine should be declared a state. और ये दर्जा, बहुत से ऐसे कंट्रीज हैं जो पैलेस्टीन को एक स्टेट मानते हैं और बहुत से देश नहीं भी मानते। जैसे यूएस, अगर हम यूएन की बात करें तो उसको ऑब्जर्वर स्टेट का दर्जा दे रखा है यूएन ने, तो मतलब स्टेट तो डिक्लेयर कर रखा है, ऑब्जर्वर स्टेट का दर्जा दे रखा है। सो पैलेस्टीन को स्टेट का दर्जा अभी हाल ही में किसने देने की बात कही? Ireland, Spain, Norway. Okay, और इसराइल के हिसाब से ये सिन है, इसराइल के हिसाब से सिन है। सिन क्यों? Spain, Ireland, Norway, Spain, Ireland, Norway. अरे no way, this is Spain, ऐसे करके भी याद रख सकते हो। तो स्पेन, आयरलैंड, नॉर्वे याद रखिएगा। इन तीनों देशों ने कहा है कि हम पैलेस्टीन को एक स्टेट का दर्जा दे रहे हैं हमारी नज़रों में। ओके, और इसराइल ने इसके प्रतिक्रिया क्या दी? उन्होंने अपने एम्बेसडर्स को नॉर्वे और आयरलैंड से बाहर बुला लिया। ओके, बोले नहीं, हमारे देश, अगर आप ऐसा करोगे तो हमारे रिश्ते आपसे भी खराब होने वाले हैं। Right, so Norway, Ireland, Spain to officially recognise Palestine as a state, और ये ऑफिशियल रिकॉग्निशन May 28 को आना है और इसराइल ने इसकी कड़ी निंदा की है। तो अब देखिएगा ज़रा, पैलेस्टीन जिसको स्टेट का दर्जा देने की बात की जा रही है वो लाई कहाँ करता है? ये मिडिल ईस्ट वाला हिस्सा है, ये सऊदी अरेबिया है, ये इराक है, ये जॉर्डन है, और ये वाला हिस्सा, अब इसको मैं जूम करके बड़ा दिखा रही हूँ, ये देखिएगा, सो ये जो आपको ऑरेंज कलर दिख रहा है, दो अलग अलग हिस्से, ये दोनों साथ में आकर के, यानी इन दोनों को जब आप एक साथ कंसिडर करते हो तो इसको पैलेस्टीन कहा जाता है, राइट। तो ये पूरा इसराइल है, see this whole is Israel, और उसमें ये वेस्ट Bank हिस्सा और ये Gaza Strip, yes this is Gaza Strip, जहाँ पे फेमीन की कंडीशन डिक्लेयर हो गई है, भुखमरी वाली सिचुएशन चल रही है, खाना भी नहीं है बच्चों के पास में। सो वेस्ट Bank और ये गाजा स्ट्रिप, ये दोनों मिलाकर के पैलेस्टीन कहलाए जाते हैं और कई देश इनको एज अ स्टेट यानी कंट्री रिकग्नाइज करते हैं। तो अगर आप देखोगे वेस्टर्न, नॉर्दर्न और सदर्न साइड पे इसराइल से घिरे हुए हैं। अगर आप ईस्ट साइड पे देखोगे जॉर्डन आ जाता है, अगर आप इसके साउथ वेस्ट साइड पे देखोगे तो इजिप्ट आ जाता है। ये तो लोकेशन हो गया, और इस तरफ मेडिटेरेनियन सी है। Got it. अब मुद्दा समझिएगा कि पैलेस्टीन जो मैंने आपको बताया इसकी लोकेशन, ये एक जियोपॉलिटिकल एंटिटी है जिसको अगर हम एग्जिस्टेंस में माने तो वेस्ट Bank जिसमें ईस्ट जेरूसलम वाला हिस्सा आ जाता है, और जेरूसलम क्रिश्चियंस के लिए और इस्लामिक पॉपुलेशन दोनों के लिए बहुत सिग्निफिकेंस रखता है, और फॉर that matter Jews के लिए भी, राइट। और गाजा स्ट्रिप, तो वेस्ट Bank और गाजा स्ट्रिप को जब आप जोड़ लोगे तो उसको स्टेट ऑफ पैलेस्टीन का दर्जा दिया जा सकता है। इसके बॉर्डर्स मैंने आपको बता दिए, इसराइल आता है वेस्ट, नॉर्थ और साउथ में, जॉर्डन आता है ईस्ट में और साउथ वेस्ट में आ जाता है इजिप्ट। ठीक है, यहाँ तक की बात क्लियर हुई। Now several European countries ऐसी हैं जिन्होंने ओवर the past Palestine को एक स्टेट का दर्जा दिया है, अराउंड 130 कंट्रीज, लेकिन ये स्टेटस वेरी होता रहता है, कई लोग ऑफिशियली नहीं बोलते, कई लोग मान लेते हैं, कई लोग अपना स्टेटस चेंज कर लेते हैं, but around 130 countries in the world have given state दर्जा टू पैलेस्टीन। Now Norway ने करीब 30 साल बाद जब ओस्लो, पहला ओस्लो अग्रीमेंट हुआ था, कौन से साल में? 1993 में। ओस्लो अग्रीमेंट के करीब 30 साल बाद अब जाकर के पैलेस्टीन को स्टेट का दर्जा देने की बात कही है। अब ये ओस्लो अग्रीमेंट या ओस्लो अकॉर्ड क्या है ये समझने की ज़रूरत है। तो देखिए 93-95 के अंदर इसराइल और पैलेस्टीन लिबरेशन ऑर्गेनाइजेशन, झगड़ा किसके बीच में है? इसराइल और पैलेस्टीन के बीच में ही है ना, कि आपने इसराइल जूज को इसराइल वाली जगह दे दी है ना, यही तो झगड़ा है पैलेस्टीनियंस और इसराइलीज के बीच में। तो इसराइल और पैलेस्टीन लिबरेशन ऑर्गेनाइजेशन के बीच में एक अग्रीमेंट हुआ जिसके हिसाब से वेस्ट Bank और गाजा स्ट्रिप के कुछ हिस्सों पे सेल्फ गवर्नेंस का अधिकार दिया जाएगा। To establish a framework for Palestinian self governance, यानी पैलेस्टाइन के जो लोग हैं वहाँ वो अपनी सेल्फ गवर्नेंस कुछ हिस्सों पे चला सकते हैं वेस्ट Bank और गाजा स्ट्रिप के, और बाद में फ्यूचर में नेगोशिएशन किया जाएगा कौन सा हिस्सा किसका होगा। ये था ओस्लो अकॉर्ड, राइट। लेकिन लेकिन फिर भी अगर आप अभी की सिचुएशन देखोगे तो पैलेस्टीनियन अथॉरिटी कहाँ तक है? सिर्फ वेस्ट Bank में तो लिमिटेड सेल्फ गवर्नेंस दिखाते हैं पैलेस्टाइन वाले लोग, लेकिन हमस एक जो मिलिटेंट ऑर्गेनाइजेशन है, पॉलिटिकल मिलिटेंट इस्लामिक ऑर्गेनाइजेशन, वो गाजा स्ट्रिप के ऊपर पैलेस्टीनियंस का गवर्नेंस नहीं चलने देती। गाजा स्ट्रिप को उसने 2007 से अपने अंडर में ले रखा है और ये वही है जो कि आप देखिए यहाँ पे <coughs> मैप पे आइए, आपको मैंने पढ़ाया भी था कि इराक सपोर्टेड है। ये जो हमस है गाजा स्ट्रिप को जो मेंटेन कर रहा है या गवर्न कर रहा है वो इराक सपोर्टेड है। सो ये कुछ मुद्दा है जिसकी वजह से पैलेस्टाइन वेस्टर्न जो Bank है, वेस्ट Bank है और गाजा स्ट्रिप है, दोनों को अपने हिसाब से नहीं चला पाता और इसराइल और पैलेस्टाइन के बीच में ये जंग चलती रहती है। गाजा स्ट्रिप को लेकर के पर्टिकुलरली चलती रहती है। हमस वहाँ पे बहुत एक्टिव है और ये इस्लामिक पॉलिटिकल और मिलिटेंट ऑर्गेनाइजेशन है। ये वो सारे देश हैं जो पैलेस्टाइन को स्टेट का दर्जा देते हैं और अब तीन देशों ने और देने की बात कर ली है, Ireland, Spain and Norway. Okay, चलिए नेक्स्ट हम आते हैं स्पोर्ट कैटेगरी पे, फिर हम रिवीजन क्वेश्चन की बात करेंगे आज के न्यूज़ से रिलेटेड और कल जो हमने पढ़ा था उसका भी रिकैप क्वेश्चन लेंगे। सो मैक्स वर्स्टैपन जीते हैं भाई, क्या जीते हैं? Emilia Romagna Grand Prix 2024। Emilia Romagna जीत चुके हैं। 2024 में कौन कौन से ग्रैंड प्री जीत चुके हैं मैक्स वर्स्टैपन, जरा नाम लिख दो तो, पढ़ा चुकी हूँ मैं कई बार। सो एमिलिया रोमैग्ना भी इन्होंने अपने नाम कर लिया है। ये डच प्लेयर हैं और रेड बुल रेसिंग को बिलोंग करते हैं। Then news आ रही है फुटबॉल या रादर सॉकर की फील्ड से। मैनचेस्टर सिटी ने प्रीमियर लीग में, जो कि इंग्लैंड का एक प्रीमियर फुटबॉल या सॉकर कंपटीशन, क्या बोलेंगे हम, ट्रॉफी होती है या टाइटल होता है, उसमें लगातार चौथी बार जीत हासिल की और रिकॉर्ड बना लिया। मैनचेस्टर सिटी ये जीत चुके हैं Premier League. Manchester City wins historic fourth in a row title at Premier League और ये पहली ऐसी टीम बन गई जिन्होंने लगातार 4 टाइटल प्रीमियर लीग के जीते हैं। इससे पहले 2021, 22, 23 में जीत चुके थे, अब 2024 में भी जीत चुके हैं। Premier League top professional football है कहाँ का? इंग्लैंड का। इंग्लैंड का। एंड वर्ल्ड के जो अलग अलग फुटबॉल लीग्स हैं ना, उनमें बहुत पॉपुलैरिटी में आता है। Then अगली खबर है एशियन फुटबॉल कॉन्फेडरेशन से related, women division. So AFC Asian Football Confederation ने अनाउंस किया है कि जो विमेन एशियन चैंपियनशिप होगी फुटबॉल की, उसको ऑस्ट्रेलिया और उज़्बेकिस्तान होस्ट करेंगे 2026 एंड 2029 में। ऑस्ट्रेलिया होस्ट करेगा AFC women Asian cup को 2026 में और उज़्बेकिस्तान होस्ट करेगा 2029 में Asian Football Confederation women Asian Cup.
ठीक है, बस इतना ही ध्यान रखना है। ये मैंने आपको थोड़ा स्टैटिक एंगल से बता दिया है कि जो लास्ट AFC championship हुई थी उसमें कौन जीते? चाइना वाज the winner. और AFC president कौन है? Sheikh Salman. And this the last news for the day, और आ रही है बॉक्सिंग की दुनिया से। सो चंद्रू जी, वो इज्जत वाला जी नहीं है, जी लेटर की वजह से है। Chandru ji wins WBC India cruiser weight championship. Cruiser weight championship boxing से रिलेटेड है और तमिलनाडु को चंद्रू जी बिलोंग करते हैं और इन्होंने WBC India cruiser weight championship boxing के दुनिया में जीत लिया है। ये जो चैंपियनशिप है ना, ये WBC India committee है, right. So WBC India committee और इंडियन बॉक्सिंग काउंसिल मिलके ये ऑर्गेनाइज करवाते हैं क्रूजर वेट चैंपियनशिप WBC की, ताकि प्रोफेशनल बॉक्सिंग का टैलेंट इंडिया में डेवलप हो सके, ऐसे समझिए, ठीक है। सो प्रोफेशनल बॉक्सिंग इंडिया में और बढ़े, इसको बढ़ावा मिले, इसके लिए ऑर्गेनाइज करवाई जाती है। और उसमें कौन जीते हैं? चंद्रू जी जीते हैं इस कैटेगरी के अंदर। चलिए, so this is all about today's news. और जल्दी से हम बढ़ते हैं रिविजन क्वेश्चन की तरफ। पहले आज के रिविजन लेते हैं। In which city is 46th Atlantic Treaty Consultative Meeting यानी ATCM being held? कहाँ हो रही है 46th ATCM India के अंदर? इंडिया 2007 के बाद अब होस्ट कर रहा है। कोची, कोची के अंदर ये हो रही है। Next question, who won Emilia Romagna Grand Prix 2024? कौन जीते? Max Verstappen. Okay, consider the following statements regarding Project Udbhav. Project Udbhav से रिगार्डिंग दो स्टेटमेंट दी गई हैं, not correct बतानी आपको, गलत कौन सी है? It is a collaboration between Indian Army and United Service Institution of India. ये तो करेक्ट है। It aims to bridge the gap between old age wisdom and contemporary military education. पुरानी जो हमारी विजडम है, समझ है जो हमें मिली है, और आज की जो एजुकेशन है उसके बीच के गैप को कम करने का काम करती है। बात सही है क्या? बिल्कुल सही है, because हम पुराने समय की एजुकेशन को आज के समय की मिलिट्री एजुकेशन से जोड़ करके और वो सारी स्ट्रैटेजी टैक्टिक्स आज भी यूज़ कर सके, ये देख रहे हैं। दोनों राइट है, इनकरेक्ट कोई भी नहीं है। D will be the right answer. Consider the following countries names. बहुत सारी कंट्री दे दी हमको। कौन से नेशन है जिन्होंने रिसेंटली एक्नॉलेज किया है स्टेटहुड ऑफ पैलेस्टीन को? सो नॉर्वे, बिल्कुल, उसके बाद आयरलैंड, उसके बाद Spain. 145, 145 A will be the right answer. Who became the chairman of NAFED in 2024? NAFED के नए चेयरमैन के रूप में निर्विरोध कौन जीते हैं बताइए? हाँ, जेठा अहीर हमने लिखा है because जेठा भाई जो हैं भारवाड़, वो जेठा अहीर भी यूज़ करते हैं इसलिए। ओके, सो जेठा अहीर, Jethabhai Bharwad सेम ही है, ध्यान रखिएगा।
कुछ प्रीवियस डे यानी कल के प्रैक्टिस कर लेते हैं questions. Who is the new president of CII for 24-25? Confederation of Indian Industry के नए प्रेसिडेंट अपॉइंट हुए थे, ये हमने देखा था। कौन है? कोई पुरी थे, हाँ, Sanjeev Puri is the answer. Next, when is International Day for Biodiversity celebrated each year? International Day for Biodiversity, मैंने 22 तरह की बायोडाइवर्सिटी देख रखी है, ऐसे याद किया था हमने। May 22 will be right. Which author won International Booker Prize for Fiction for the year 2024? International Booker Prize Fiction 2024 किसने जीता? आंसर क्या होगा? जेनी अर्पनबेक ने। कौन सी बुक के लिए? Write down the name of the book, write down फटाफट से। What position did India achieve in WEF Travel and Tourism Development Index 2024? क्या रैंक हमारा आया इस इंडेक्स में जो कि वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम रिलीज करता है? 39th rank आया है हमारा। Okay, and this is your question of the day. Which country recently became 99th member of ISA? ISA की 99th member कौन सी कंट्री रही है? राइट, सो ये था आज का पूरा सेशन। I really hope जो भी कुछ पढ़ा है सब समझ में आ गया होगा। सेशन थोड़ा बड़ा रहा है डेफिनेटली because बहुत सारी इंपॉर्टेंट न्यूज़ थी। तो विदाउट फर्दर डिले जल्दी से सेशन को ख़त्म करते हैं। अब हम कल मिलेंगे, होपफुली दिन में 12 बजे मिल जाएंगे because अब मेरे हिसाब से एंगेजमेंट और कहीं कल तो मेरा नहीं रहेगा। See you tomorrow, take good care of yourself, bye bye.